खुजली की बीमारी। चल मैं आती हूँ, खाना बना के रखना।
अरे फिर से कहाँ जा रही हो आप? पिछले दो घंटे में आठ बार इधर उधर जा चुकी हो। अपने पाँव के टायर को ब्रेक लगाओ ना।
अरे तू अपनी ज़ुबान को ब्रेक लगा। तू कौन होती है मुझे रोकने वाली?
अरे ज्वालामुखी जी फटिए मत। मैं बस ये कह रही थी कि बिना बात के बाहर मत निकलो। लॉकडाउन खत्म हुआ है, कोरोना नहीं। बीमारी तो अब भी है ना।
अरे मुझे कुछ नहीं होने वाला, मैं गाँव में पली बड़ी हूँ, बहुत शक्ति है मुझमें। हाँ,
कोरोना के छोटे से वायरस के सामने बड़े बड़ों की नहीं चल रही।
जो होगा देखा जाएगा।
अगर हो गया ना तो देखा नहीं जाएगा आपसे। हम्म।
बहू मेरी सास बनने की कोशिश मत कर।
saas bahu की एक बात नहीं मानती और बहू के लाख समझाने पर भी निकल जाती है अपनी मनमर्जी करने। शाम को जब सास वापस आती है तो ये लीजिए सैनिटाइजर से अपने हाथ क्लीन कर लीजिए।
अरे इसमें से तो बदबू आती है, छी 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 छी, मुझे नहीं करना ये इस्तेमाल।
अरे तो साबुन से हाथ धो लीजिए।
इतनी बार हाथ धुलवाएगी तो चमड़ी गल के नीचे गिर जाएगी।
माँ जी आप बाहर से आई हैं, हाथ धोने का तो सरकार भी कह रही है। मेरी नहीं तो किसी की तो सुन लीजिए।
मैं तो खुद अपनी सरकार हूँ, मेरे अपने नियम हैं।
हम्म, कोरोना है।
अरे तो इसमें तुझे क्यों रोना है?
यार माँ जी जरा सी बात है, इतना तो कर ही सकते हैं ना आप।
नहीं
नहीं
नहीं, सुना नहीं?
नहीं नहीं सुना।
तो क्यों मुँह लग रही हो?
कौन मुँह लगे आपके, आप तो मास्क भी नहीं लगाती।
मास्क तो तुझे लगाना चाहिए ताकि बोलना कम हो तेरा।
ज्यादा दिक्कत तब होती है जब बहू को भी सास के साथ कहीं बाहर जाना होता है। अरे मम्मी जी मैं फोन से पैसे दे दूंगी, कैश क्यों दे रही हैं आप?
तू ना ज्यादा मॉडर्न मत बन। अब नोट देने से भी कोरोना होगा क्या?
हाँ, नोट पता नहीं कितने हाथों से गुजर के हमारे हाथ में आते हैं और उनमें से कुछ गधे तो ऐसे होंगे जो हाथ भी नहीं धोते होंगे।
हैं? ताना मार रही है क्या?
नहीं तो।
तू मुझे बेवकूफ समझती है क्या? मुझे नहीं पता कि गधा कौन है?
माँ जी मैंने आपको कुछ नहीं कहा।
अरे कैश दे रहे हो या फिर फोन से दोगे?
कुछ लेना ही नहीं है।
अरे मेरा टाइम क्यों वेस्ट किया फिर?
बहू, तुझे ना मैं बाद में देखूँगी।
बाद में मतलब कितने बजे?
<laughs> बहू बड़ी मजाकिया है आपकी। और सास बहुत गुस्सैल है, एक फटका दूँगी ना।
अरे सॉरी आंटी जी। बहू सास से परेशान होके बाजार से अकेले घर आ जाती है और अपने पति से कहती है, सुनिए जी, मेरी एक शिकायत है आपकी मम्मी के बारे में।
वाह, लोग बच्चे की शिकायत लेके मम्मी के पास जाते हैं, तुम मम्मी की शिकायत लेकर मेरे पास आई हो।
तुम्हारी माँ है ना, बिना मास्क के बाहर जाती है, सैनिटाइज भी नहीं करती हाथ, और बिना काम के घूमती रहती हैं। अगर कोरोना हो गया ना तो दिक्कत हो जाएगी।
अरे मैंने भी तो कहा ना उनसे एक दो बार, पर मम्मी मानती ही नहीं किसी की बात।
हम्म, मुझे ही कुछ करना पड़ेगा।
अच्छा, क्या कर लोगी तुम?
क्या कहा?
<laughs> नहीं, मेरा मतलब तुम क्या करने वाली हो?
हम्म, तुम बस मेरा साथ दो। अगले दिन जब सास कहीं से घूम कर आती है,
माँ, मेरे शरीर पर कुछ हो रहा है, देखना।
अरे ये तो खाज है।
अरे मतलब खुजली।
हाँ, और ये ऐसी वैसी खुजली नहीं है, फैलने वाली खुजली है। परसों तक मुझे थी, आज आपको भी हो गई। ज्यादा पास आते हो ना मेरे पास।
अरे माँ के सामने ऐसी बात कर रही हो, क्या कर रही है?
अरे तो पास आए तभी तो खुजली हुई ना। अब आप मम्मी के पास खड़े हो तो उनको भी तो हो सकती है ना।
अरे मोरी मैया, जो का कह रही है?
सही कह रही हूँ माँ जी।
अरे बेटा दूर हटे ना, दूर हो जा हमसे, सोशल डिस्टेंसिंग कर लेना एकदम से। हाँ।
अरे माँ जी, खुजली ही तो है। आप तो गांव की शक्तिशाली औरत हो, आपका क्या कर लेगी ये खुजली? खुजला खुजला के चेहरा लाल हो जाएगा, इससे ज्यादा और क्या होगा?
अरे नहीं नहीं बहू, थोड़ी मोटी चीज भी बड़ी दिक्कत दे सकती है ना, और खुजली है, अच्छा थोड़ी ना लगता है, लोग क्या कहेंगे, सारे घर को खुजली हो गई तो है। तो माँ क्या करूं मैं अब? क्रीम लगा, नहा ले नीम के पानी से, घर से ना निकल वरना लोग खुजलाओ खुजला के माय नेम इज खाज बोल के चढ़ाएंगे तुझे। और हमसे ना बेटा दूर रहा कर, कहीं हमको भी हो गई तो।
माँ, ऐसे ही कोरोना भी तो हो सकता है। खुजली होने के बाद लोग क्या बोलेंगे, कम से कम वो सुन तो पाएंगे। अगर कोरोना हो गया तो?
हाँ? बाबा समझ गई, अब तू अपनी खुजली का ध्यान रख, मैं तुम्हारे कोरोना का ध्यान रखूंगी, ठीक है?
माँ जी, आप तो बिना बोले ही बस इशारों में ही समझ गई।
वैसे ये आइडिया था किसका?
आपकी बेटी का।
अच्छा अच्छा, सोशल डिस्टेंसिंग की वजह से छू नहीं रही हूँ तुझे वरना। <laughs> दे दनादन हो जाता है ना माँ। <laughs> अरे हंस क्या रहा है, मेरे लिए नया मास्क लेकर आ।
उस दिन के बाद सास ने गांठ बाँध ली, दो गज दूरी, मास्क जरूरी और घर में ही बैठ के खाओ आलू पूरी।